हाई फ्रेंड्स दिस इस अभी जीट फ्रेंड्स जैसे मैं आप लोगों को वादा किया था कि मैं अपने चैनल में फोटोग्राफिय एलेटेड वीडियो बनाऊंगा तो यह मेरा पहला फोटोग्राफिय वीडियो होगा तो आशा करते हूं यह वीडियो आपको पसंद तो फ्रेंड्स हम लोग अगर एक DSLR के naked body को देखे without lens तो कुछ इस तरह की दिखेगा और इसमें different components आपको दीख रहे हैं तो number one जो है वो है आपका shutter button shutter button क्या करता है shutter button आपको mainly photo लेने में मदद करता है इसके द्वारा आप photo ले सकते है तो यह shutter button में दो तरह की click होता है half and full half click क्या करता है half click जब आप करोगे तो आपका autofocus lock हो जाएगा तो autofocus lock करने के बाद आप जब full click करोगे तब उस focus में आपको photo आपको मिलेगा तो यह shutter button mainly आपका बहुत important component है तो next जो component है वो है आप देख सकते हो एक lens mount lens mount क्या करते है lens mount आपको lens को body के साथ जोड़ने में मदद करता है lens mount में आपको दो indication मिलता है एक red एक white red indication जो है वो आपका EF lens के लिए है और white है EFS lens के लिए यह सब क्या है यह next video में आप लोगों को बताऊंगा तो यह दोनों यह same तरह की indication आपको lens में भी मिलेगा जिसके मदद से आप lens को इसमें चोड़ सकते है तो next जो component है वो है lens release button तो इसके मदद से आप lens को unmount करने में unmount कर सकते है तो next जो है आपको camera की ऊपर की तरफ एक मिल जाता है built-in flash तो built-in flash आपको पता ही है built-in flash आपको जब low lighting condition होता है तो फोटो लेने में मदद करता है तो यह built-in होता है तो इसके अलावा आपको नीचे मिल जाता है एक ट्राइपोड mounting ट्राइपोड के अगरते camera को shake करने से बचाता है और ट्राइपोड से आप camera को कोई भी shaking से बचा सकते हो तो इसके अलावा आपको एक मिल जाता है battery rechargeable battery battery compartment एक मिल जाता है next camera camera के body को अगर आप पीछे से देखे तो कुछ ऐसा components आपको दीखेगा तो यह सब में मैं एक-एक करके आपको बताऊंगा क्या-क्या है तो पहला जो यह है एक आपको viewfinder मिलता है viewfinder के मदद से viewfinder के through आप कोई भी object को जिसका photo या भी video ले रहो मेंली photo तो आपको देख सकते हो viewfinder के मदद से आप screen में भी देख सकते हो but viewfinder के मदद से देखना better है क्योंकि उसमें बैटरी कम consume होता है तो यह रहा viewfinder तो viewfinder के बगल में आपको एक knob मिलता है तो यह knob क्या करता है यह knob basically जिसका eyesight कम है यह ज्यादा है उसको adjust करने के लिए यह knob मिलता है तो next जो है menu button menu button क्या करता है आपको different different options है उसको explore करने में मदद करता है और quick function है menu button का तो next जो है आपको screen screen जो है जो मेरा camera है Canon 700D जो आप देख सकते हो इसमें यह flip कर सकते हो आप तो यह flippable हर camera में नहीं होता यह device to device vary करता है तो Canon 700D में यह flippable है तो इसमें आप different menu options देख सकते हो चूज कर सकते हो या फिर इसमें video या फिर photo आप live view mode भी ले सकते हो तो next जो है वो है live view button live view button क्या करता है यह video लेने में मदद करता है इसको video बटन बोलते है video लेने में मदद करता है और यह जब photo ले रहे हो तब आपको live view में मतब screen में आप देख के वो फोटो ले जाते हो तो इसके लिए यह function ऐसे करते हैं कैसे करता है यह मैं अगले वीडियो में बताऊंगा तो next जो है आपको एक speaker मिल जाता है कोई भी video recorded video सुनने के लिए next जो है आपको एक multi option switch आप देख सकते हो multi option switch के मदद से आप different menu options में toggle कर सकते हो तो next जो है play button मिल जाता है play button में button के मदद से आप कोई भी photos या video play कर सकते हो जो photos आप देख सकते हो play button के मदद से तो next जो है erase button मिलता है erase button क्या करता है कोई भी photos या video unwanted photos या video आपको delete करने में मदद करता है तो next जो है एक lamp दिया है यह lamp basically कोई भी hardware change होता है अगर camera में तो वह hardware change को notify करता है by blinking तो यह basically कोई भी hardware change कोई भी battery लगाता हो या फिर camera जब on करते हो तब भी यह blink करता है तो इसका function यह है आपको hardware changes का notification देता है friends अगर हम लोग एक camera को with lens top view देखे इसका तो आपको दिख रहा होगा कुछ ऐसा components आपको दिखेगा तो यह सब components मैं explain कर रहा हूं तो first जो है वो है autofocus और manual focus switch button तो autofocus on manual focus switch button जैसे आप को नाम सी पता लग रहा है आप lens को autofocus करना चाहते है या आप manually focus करना चाहते है तो उसको switch करने में मदद करता है यह button तो next जो है strap mount strap mount आपको step simply strap को mount करने में मदद करता है next जो है वो है microphone यह built-in microphone कोई भी video लेने के लिए built-in microphone जिसे quality बहुत ही घटिया होता है तो आपको external microphone करना चाहिए अगर आप YouTube के लिए YouTube वीडियो बना रहे हो तो next जो है एक hot shoe जो उपर होता है आपका camera built-in जो flash होता है उसको उपर होता है तो यह क्या काम करता है यह external कोई भी आपको external अगर flash आपको आप इसमें मांट कर सकते हैं तो next जो है वो है एक आयो सो बटन आयो सो बटन मेरे कैमरा में Canon 700D में है लेकिन यह वैरी करता है camera to camera model to model यह आयो सो बटन आयो सो एक setting होता है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा उसको कम जादा करने में यह shortcut IOS beterson नेक्स्ट जो है वह मोट dużo मोट डाइल में आप देख सकते हो दो जोन है ऐन इल जोन जो है उसको हम आयो जों आप हम मैनृल मोड बोलते हैं और जो मैनृमनोड मोड या फिर क्रियेटिव मोड बोल सकता हो और जो है वह एक्चुली professional mode बोलते हैं प्रोफेशनल के लिए हैं इसमें हर सेटिंग को स्विच कर सकते हो अपने पसंद की सेटिंग आप उसमें डाल सकते हो और बी जो है वह है ब Dad click auto mode जिसको बार के बार में ज्यादा कुछ बात को में टार्म क्या करते हैं कोई भी setting में घूमाइब घूमाएब तो को सेटिंग उसका वेल्युजों बढ़ जाएगा कोई बी सेटिंग का वेल्यू जो कंव हो जाएगा अगर अप야지 हुमाते हैं तो ये जनेरलिस सब के लिए अप्लिकर विल यह एक्चुली शॉट कर तो नेक्स जो है वह एक आपको लेंस में एक बीच में लंबा सा रिंग मिलता है उसको गुमा के आप कोई भी लेंस का फोकल लेंग चेंज कर सकते हो या फिर बोल सकते हो जूम इन जूम आउट कर सकते हो तो इ लेंस के आगे पतला सा एक रिंग मिलेगा आप देख सकते हो तो यह इसको फोकसिंग बोलते है इसको जब मैनुल मोड में आप फोटो किछ रहा हो तब इसको गुमा के आपको फोकस अज़स्ट करना है तो बेसिक यही था कंपोनेंट्स मैं जानते हूं बहुत बहुत हो गया आप पॉइंट आउट कर दीजिए नीचे कमेंट करके और आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया और अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करिए इसमें इससे मुझे मुझे मोटिवेशन मिलेगा अगले और फोटोग्राफिय रिलेटेड वीडि